नमश्कार मैं हो प्रिया आज है 21 फरवरी चले जानते क्रिक्ट से जुड़े 11 वरी खबरों को भारत और न्यूजलान के बीच खेले जाने वाला पहला टेस्ट होगा पैज भारत और न्यूजलाईएं के बीच पहला टेस्ट माच खेला जाना है जिसकी शिरुवात Wellington से होगी इस मैदान के इतिहास की बात करें तो यह मैदान भारतीय टीम की खिलाडियों के लिए लगी माना जाता था मगर अब इस मैदान में वो बात नहीं रही वैसे तो भारत ने इस दोरे पर ही T20 की शिरुवात इसी मैदान से की थी और New Zealand की टीम का सूपरा साफ कर दिया था मगर टेस्ट क्रिकेट में भारत का इतिहास कुछ खास नहीं रहा है इस मैदान से भारत और New Zealand ने अब तब कुल मिलाकर साथ टेस्ट माच खेले हैं जिसमें भारत को एक मही न्यूजिलान को चार टेस्ट माच में जीत का आकड़ा रहा है वहीं आज खेले जाने वाले माच में भी टककर बरावर की होगी जहां दोनों टीम अपने सर पर एक-एक सीरीज की जीत का सहरा सजा चुकी है कप्तान कोली ने किया अपने सन्यास का एलान सभी भारतिय क्रिकेट पैंस के लिए एहम सोचना भारतिय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोली ने एक बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा है कि वो अभी कम से कम तीन साल और तीनों प्रारूपों में क्रिकेट खेलते रहेंगे उसके बाद किसी एक फॉर्माट से सन्यास लेने के बारे में सोच सकते हैं अगले तीन साल में दो T20 वर्ल्ड कप और एक पचास ओबर का वर्ल्ड कप है आज टेस्स सीरीज शुरूवने से पहले भारत और न्यूजिलान टेस्स क्रिकेट के आकड़ों पर एक नजर आज भारत और न्यूजिलान के बीच दो माचों का टेस्स सीरीज खेला जाना है जहाँ पर भारतिय टीम अपने इज़त बचा कर इस सीरीज को हासिल करने की पूरी कोशिश करेगी वही न्यूजिलान की टीम एक बार फिर से T20 क्रिकेट का बदला लेने के लिए मंचा से मैदान में उतरेगी वही इन दोनों देशों के बीच खेलेगे अब तक की टेस सीरीज बेहध ही रोचक रहे है जहाँ पर भारत और न्यूजिलान टीम के बीच अब तक 57 माच केले गये है जहाँ पर भारतिय टीम को 21 वही न्यूजिलान की टीम को 10 माचों में जीत हासिल हुई है वही 26 माच ड्रॉग हुए हैं इन 57 में से 23 माच ऐसे थे जो न्यूजिलान की धर्ती पर खेले गए थे जहां भारतिय बल्लेवाजों की परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं रही है और न्यूजिलान की धर्ती पर न्यूजिलान की ही टीम ज्यादा मजबूती से उभरी है जिसके ज्यादा होगा क्योंकि न्यूजिलान अपने घर में ही खेल रही है और पिछले रिकॉर्ड्स को देखे तो अपने घर में न्यूजिलान भारतिय टीम पर ज्यादा हावी रही है मैच से पहले भारतिय उचायोग पहुची थी टीम इंडिया आज से शुरू होने वाले टेस्ट मुकाबले से पहले भारतिय टीम ने वेलिंग्टन सिथ भारतिय उचायोग का दोरा किया जहां पर इन सभी खिलारियों ने मैच से पहले उचायोग से मुलाकात की जिसका वी में बुलाने के लिए उचायों का बहुत बहुत धन्यवाद अगर भविश्य में कभी वो टेस्ट रांकिंग किसी टीम के साथ अपना सान शेयर करना चाहेंगे तो वो न्यूजिलान की ही टीम होगी एहमदाबाद में बने अब तक के सबसे बड़े स्टेडियम यानि कि मौझेरा स्टेडियम को लेकर अपने खुशी जाहिर की है उन्होंने ट्वीट के जरी अपने खुशी जाहिर करते वे यह कहाए कि एहमदाबाद में इतना बड़ा और शानदार स्टेडियम देखकर काफी ज्यादा खुशे हुई है एक खिलाडी के तौर पर इस मैदान में मेरी काफी सारी यादे जुड़ी हुई है इडन में हजारों लोगों को देखकर बड़ा हुआ हूँ और अब इसे इसके भवे रूप में देखने के लिए काफी ज्यादा बेसबर हूँ आपकी ज़्यानकारी के लिए आपको बता दे एहमदाबाद ने अब तक के सबसे बड़े स्टेडियम बनकर तयार हो गया है जिसका उधगाटन 24 फरवरी को अमेरिका के राश्ट्रपती डॉनल्ड ट्रम्प के हाथों करवाये जाएगा रॉस टेलर ने इशान शर्मा को लेकर कही बड़ी बात उन्होंने मीरिया से बाचीत के दोरान कहाए कि मुझे ऐसा लगता है कि अगर हमारी टीम सिर्फ बुम्रा पर ध्यान देगी तो नुकसान हमारी टीम का ही होगा भारतिय टीम के पास वर्तमान समय में बहतरीन बल्लेबाजों के साथ साथ शांदार गेंदबाज भी मौझूद है ऐसे में उनके हर विश्विस्तरिय बल्लेबाज और गेंदबाज से निपटने के लिए हमें तयार रहने की जरूरत है आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे भारतिय टीम के अनुभवी गेंदबाज इशान शर्मा रंजी माच के दोरान चोटिल हो गये थे जिसके बाद से उनके सीरीज से बाहर होने के अटकले लगाय जाने लगे थे हालाकि उनके वापसी से टीम इंडिया को काफी मदद मिल सकती है महीं बीते माच में बुम्रा की बात करें तो भारत और न्यूजलान के बीच खेले गए वंडे सीरीज में बुम्रा एक भी विकेट नहीं ले पाए थे जिसके बाद अब उनके पास भी अपनी गेलबाजी दिखाने का शानदार अबसर है यूवरास सिंग ने अपने वेब सीरीज को लेकर चल रही खबरों की खुद खोली सचाई हाली में एक ऐसी खबर तेजी से फ़े रही थी जिसमें यूवरास सिंग के वेब सीरीज में काम करने की खबरे सामने आ रही थी जिसके तहट उनके धर्मपतनी हैजल, उनके भाई जुरावर और उनकी माँ एक साथ वेब सीरीज आने की खबर आसमान चुरही थी। जिसके तहट दिन भर मीडिया में यही खबरे देखने को मिली थी कि मैदान को अलविदा कहने के बाद अब युवराज सिंग करने जा रहे हैं अभी ने मगर इस खबर पर युवराज सिंग ने अब खुद अपनी प्रतिक्रिया देते वेए यह साफ कह दिया है कि वो ऐसे किसी भी वेब सीरीज का हिस्सा नहीं बन रहे है जो वेब सीरीज आ रही है वो उनके भाई जोरावर की है उनका उस सीरीज से कोई लिना देना नहीं है इतना ही नहीं उन्होंने मीडिया से इस तरह की गलत अव्वाहों को हवा ना देने का भी अनुरोध किया है आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे युवराज सिंग ने अपने एक ट्वीट के जरीए इन अटकलों को साफ किया है और साथ ही मीडिया को भी जम कर सुनाया है वहीं आपको ये भी बता दे जिस वेब सीरीज की चर्चा हो रही है वो असम सित ड्रीम हाउस ट्रेडक्शन के बैनर तेले बनाई जा रही है स्वारभ गांगुली और रहुल ने बदली भारतिय जूनिर प्रिकेट की तस्वीर ज्याने इंद्र पंडर मैदान के दो दिगज बलेबाद स्वारभ गांगुली और रहुल ड्रवित को अकसर खिलाडी क्रिकेट के मैदान की दिवार मानते थे इतना ही नहीं इन दोनों दिगच खिराडियों को टीम इंडिया की तस्वीर बदनने के लिए भी मुख्य कारणों में से एक माला जाता है हाली में भारतिये जूनियर टीम चैन समीती के सदसे पूर्फ क्रिकेटर ग्यानेंदर पंडर ने मीडिया हाउस को दिये एक विशेश शाक्षातकार में यह बताया है कि भारत एटीम की मुख्य कोच की रूप में राहुल रविर ने इशान किशन, प्रित्विश्वा, रिशप पंथ जैसी प्रतिभाव को तराशा है और भारतिये टीम तक पहुँचाया है हाली में भारतिये टीम के पूर केंद बास हरबजन सिंग ने रोहिशर्मा के एक वीडियो पर टिप्पनी की थी जिसका जवाब अब रोहिट ने अपने अंदाज में दिया है दरसल चोटिल होने के बाद टीम से बाहर हुए रोहिशर्मा ने अपने सोशल मीडिया हैंडल से अपने जिम की एक वीडियो शेयर की थी जिसमें रोहिशर्मा लगभग 40 किलो का वजन उठाते नजर आ रहे हैं जिस पर हरबजन सिंग ने उनकी चुटकी लेते वे लिखा था बस 40 किलो का वजन कमॉन शर्मा जिस पर रोहिट ने भी जवाब देते वे तुरंत कमेंट बाग करते वे लिए लिखा कि मैं सिर्फ 40 क केलो का वजन इसलिए उठा रहा हूँ क्योंकि मैं चोटिन होने के बाद पहली बार वजन उठा रहा हूँ रोहिट के इस पोस्ट पर रोहित और हरबजन के दावा कई सारे समर्थकों ने भी कमेंट किया है जहां कुछ लोग हर बजन की कमेंट से सहमती जता रहें तो मैं कुछ लोग रोहित के रिप्लाई का समर्थन कर रहें छे विश्व कप गवाकर मजबूती से मैदान में उतर सकती है भारतिये महिला क्रिकेट टीम आज से भारत और न्युजिलान के बीट से टेस्स सीरीज की शुरुआत के साथ ही विश्व कप की लड़ाई शुरू होने वाली है जिसके तहट आज से ऑस्ट्रेलिया में ICC Women T20 World Cup का आगाज होगा जिसमें इस बार टीम इंडिया भी पूरी तरह से तैयारी के साथ मैदान मुतर रही है वैसे तो Women Cricket Team आज तक एक भी विश्व कप अपने नाम नहीं कर पाई है मगर इस बार उनके पास जीतने का शांदार मौका है क्योंकि वर्तमान में भारतिये टीम में कई बहतरीन खिलारी मौजूद है जो टीम को इस साल इस विश्व कप दिल्वान में मददगार साबित हो सकते हैं वहीं आज से शुरू होने वाले मैच में पहला मुकाबला भारतिये टीम का कंगारू के साथ होगा जो की सिड्नी में खेला जाएगा जहांपर हर्मन प्रीत कौर की कपतानी में टीम इस कप के लिए शांदार शिरुवात करने के इरादे से मैदान में उतरेंगी वैसे तो पिश्डे छे बार से भारतिये टीम के प्रदर्शन काफी अच्छा रहा है मगर ट्रॉफी तक का सफर पूरा नहीं हो पाया है कुमार संगकारा और रवीब बोपारा ने पाकिस्तानी गेंदबाजों के उड़ाय होश साल 2009 में श्री रंका की टीम के साथ हुए वाक्या के बाद श्री रंकाई टीम ने पाकिस्तान की साथ क्रिकेट के किसी भी प्रारूप को खेलने से दूरी बना ले थी जिसके एवज में अब पाकिस्तान नियमित रूप से क्रिकेट में वापसी के लिए अपनी अलग-अलग टीम के साथ MCC यानि की मेरिल बोन क्रिकेट क्लब के खिलाफ मैच खेलते नजर आ रही है जिसके तहट पिश्रे साल से दोनों देश के बीच मैचों का सलसला शिरू हो गया है जहां इस साल खेले गया मैच में संगकारा के अधिक्ष्टा वाली MCC की टीम ने चार फ्रेंडली मैच खेले तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल के और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है आज भारत और न्यूजिलान के बीच खेले जाने वाले पहले टेस्ट मुकाबले में आपके हिसाब से किसका परवरा जादा भारी है और क्यूँ अपने जवाब हमें कमेंट करके ज़रूर बता है इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही क्रिकेट से जोड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से अपडेटेट रहने के लिए हमारी यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले धन्यवाद